नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सारे लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी जबरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की क्लास में हम डायरेक्शन एंड डिस्टेंस टॉपिक को स्टार्ट करेंगे और ऑफिशियली तो आपका डायरेक्शन एंड डिस्टेंस टॉपिक कल की क्लास में स्टार्ट हो गया था, चूंकि कल की इंट्रोडक्शन की क्लास थी और एक घंटे कोई इंट्रोडक्शन चलता नहीं है, ये आपको भी बहुत अच्छे से पता है, ठीक है। तो कल की क्लास में डायरेक्शन एंड डिस्टेंस टॉपिक का बेसिक मैंने आपको पढ़ाया था, डायरेक्शन का बेसिक पढ़ाया था और उससे रिलेटेड एक दो टाइप के सवाल आपको मैंने करवाए थे। आज की क्लास में हम डायरेक्शन एंड डिस्टेंस के उन्हीं सवाल जहां से हमने खत्म किया था वहीं से स्टार्ट करके आज का पूरा का पूरा क्लास लेके चलेंगे। आशा करता हूं कि मेरी ऑडियो और वीडियो आप तक क्लियर आ रही होगी। अगर आ रही है तो फटाफट बता दीजिए। सभी को नमस्कार, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? वॉकर, दीपक, मानसी, रेनू, लक्ष्मी, साई, संदीप, कन्हैया, छुई मुई, उषा, वॉकर, ईशा, अभी सर। चलो स्टार्ट करें भाई। ऑडियो और वीडियो क्लियर है? फटाफट बताओ जरा, क्या मेरी ऑडियो और वीडियो क्लियर है दोस्तों? चलो, अगर मेरी ऑडियो और वीडियो क्लियर है तो आज से अपना टॉपिक वाइज स्टार्ट हो चुका है मामला। और पिछली आज की क्लास में हम डायरेक्शन एंड डिस्टेंस के लेक्चर नंबर वन की बात करेंगे, ठीक है भाई। और इसके बेसिक पोर्शन को हमने कल की क्लास में पढ़ लिया था कि इसमें क्या क्या बेसिक्स हैं, बेसिक्स आपने पढ़ लिया था और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपने किया था, ठीक है। और जहां से खत्म किया था क्वेश्चन वहीं से स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आपने एक बार भी रिवाइज किया है या नहीं किया है, क्योंकि आपकी जिम्मेदारी बनती है कि जब क्लास खत्म हो तो आप एक बार उसको रिवाइज जरूर कर लें। और इसके आगे जितने जितने टाइप के सवाल आएंगे वो एक एक करके हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। देखो, पहला क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है। जरा एक बार निकालिए फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। करो ट्राई भैया, फटाफट ट्राई करो, करिए एक बार फटाफट ट्राई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, ठीक है भाई, फटाफट ट्राई करो। बोला गया है कि एक आदमी उत्तर दिशा में जाता है। सबसे पहले आपको क्या लिखना है दोस्तों, उत्तर लिखना है, नॉर्थ, ठीक है। उसके बाद से कह रहा है डेढ़ सौ मीटर चलने के बाद वो अपने दाहिने मुड़ता है और अस्सी मीटर चलता है, फिर वो अपने दाहिने मुड़ता है और नब्बे मीटर चलता है, फिर वो अपने दाहिने मुड़ता है साठ मीटर चलता है और फाइनली अपने बाएं मुड़ता है चालीस मीटर चलता है। पूछा गया किस दिशा में जा रहा है, आपने कहा सर राइट से लेफ्ट कैंसिल आउट, बचा गया दो बार राइट। आपको नॉर्थ डायरेक्शन से दो बार राइट जाना है। आपने तुरंत यहाँ पे N E S W N लिख दिया। नॉर्थ से पहला राइट ईस्ट होता है और दूसरा राइट किधर होता है, साउथ। तो वो जा किधर रहा है, साउथ डायरेक्शन में। बताओ क्या फिगर बनाने की जरूरत पड़ी, बोलो क्या फिगर बनाने की जरूरत पड़ी। सारे दोस्तों का आंसर सही आया है, option number C will be the correct answer, ठीक है भाई। 93% लोगों ने आंसर दिया, शार्विल, कुणाल, लक्ष्मी, वैष्णवी, छोईमुई, मानसी, श्वेता, भारती, आयशा, वॉकर, ये टॉप 10 लोग हैं और कुल 30 लोगों ने सवाल का सही उत्तर दिया है, ठीक है भाई। बहुत शानदार, बहुत बढ़िया, बहुत जबरदस्त।
क्लियर है? चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने है और ये सब डायरेक्शन वाला है। मैंने आपको सब डायरेक्शन का कॉन्सेप्ट भी बताया है कि सब डायरेक्शन का कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है। तो जरा इस क्वेश्चन को भी उड़ाओ फटाफट, इस सवाल को भी उड़ाइए, फटाफट उड़ाइए और सारे दोस्तों को बता दीजिए भैया क्लास स्टार्ट हो चुकी है। ऐसे कैसे गायब हो गए सारे, क्लास तो स्टार्ट हो चुकी है। बोला गया एक आदमी नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में जा रहा है, किधर जा रहा है भैया? नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में जा रहा है। कहा जा रहा है कि सत्तर मीटर चलने के बाद वो अपने लेफ्ट मुड़ता है और तीस मीटर चलता है, फिर वो अपने लेफ्ट मुड़ता है और पचास मीटर चलता है, फिर वो अपने राइट मुड़ता है और पचास मीटर चलता है, फिर वो अपने लेफ्ट मुड़ता है और तीस मीटर चलता है। पूछा गया उसका मुंह किस दिशा में है, राइट से लेफ्ट गया, दो बार लेफ्ट करना है आपको, किधर से? नॉर्थ ईस्ट से। आपने कल ही लिखा था कि नॉर्थ ईस्ट के बाद सर साउथ ईस्ट आता है, साउथ ईस्ट के बाद साउथ वेस्ट, उसके बाद नॉर्थ वेस्ट और उसके बाद क्या आता है? नॉर्थ ईस्ट आता है, ठीक है। अब नॉर्थ ईस्ट से आपको दो बार लेफ्ट मुड़ना है, तो पहला लेफ्ट नॉर्थ वेस्ट में जाएगा और दूसरा लेफ्ट साउथ वेस्ट में जाएगा। तो आपके सवाल का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी। बोलो क्लियर हुआ? बोलो क्लियर हुआ भाई? Option number C is the correct answer. तिरपन परसेंट लोगों ने आंसर दिया। वॉकर, जादूगर, शिवम, खुशी, अभी फिटनेस, कोमल, साई संदीप, अलीशा, सुभजीत और संजना, ये टॉप दस लोग हैं और पच्चीस लोगों ने सवाल का सही उत्तर दिया है। बताओ इस टाइप का क्वेश्चन कर पाएंगे कि नहीं? फटाफट बताइए, क्या इस टाइप का क्वेश्चन कर पाएंगे कि नहीं? बोलो भाई, क्या इस टाइप का क्वेश्चन कर पाएंगे क्या? बोलो भाई, अगर इस टाइप का क्वेश्चन आप कर लेंगे तो एक क्वेश्चन और कर दीजिए, फिर हम बढ़ेंगे अगले टाइप पे। एक सवाल और कर देते हैं, फिर हम बढ़ते हैं अगले टाइप पे कि जब यहाँ पे आपसे फाइनल डायरेक्शन पूछा जा रहा है, अब की बार अगले कॉन्सेप्ट में हम इनिशियल डायरेक्शन आपसे पूछेंगे, ठीक है। अगले में क्या पूछेंगे? इनिशियल डायरेक्शन, प्रारंभिक दिशा पूछी जाएगी, फाइनल दिया जाएगा। इसके बाद वाले सवाल में देखो, बोला गया एक आदमी अपने दाहिने मुड़ता है सौ मीटर चलने के बाद, एक व्यक्ति सौ मीटर पूर्व की ओर चलने के बाद, सौ मीटर किधर चलने के बाद, ईस्ट में चलने के बाद अपने दाईं ओर मुड़ता है और सत्तर मीटर चलता है, फिर से वो दाईं ओर मुड़कर सत्तर मीटर चलता है, पुनः अपने दाईं ओर मुड़कर सत्तर मीटर चलता है, पुनः अपने दाईं ओर मुड़ता है तीस मीटर चलता है और फिर से अपने दाईं ओर मुड़कर पचास मीटर चलता है। पूछा गया किस दिशा में है? सारा राइट। अब एक बात बताओ, किसी भी डायरेक्शन में चलते हुए अगर आप चार बार राइट ले लेते हो, किसी भी डायरेक्शन में चलते हुए अगर आप चार बार राइट लेते हो तो आप सेम उसी डायरेक्शन में पहुंच जाओगे। तो आंसर क्या आएगा? ईस्ट डायरेक्शन ही आएगा। आंसर क्या आएगा? ईस्ट डायरेक्शन ही आएगा। बोलो हाँ या ना? आंसर क्या आएगा? ईस्ट डायरेक्शन आएगा। क्लियर है भाई? बोलिए, और ये देखते हैं आंसर 73 परसेंट लोगों ने दिया, अंजू, वॉकर, खुशी, जादूगर, संजना, भारती, दीक्षा, सीमा, अनीशा और छोईमई। ये टॉप 10 लोग हैं, 33 लोगों ने सवाल का सही उत्तर दिया है। अब देखो यहाँ पे इनिशियल डायरेक्शन आपको दी गई थी और फाइनल पूछा जा रहा था। अगले सवाल में फाइनल दिया जाएगा, इनिशियल पूछा जाएगा। तो हमने इसके पहले वाला सवाल कैसे किया था बताओ? जब फाइनल दिया गया था, इनिशियल पूछा गया था, तब हमने यही तो किया था कि जो अंतिम में बच गया उसका उल्टा कर दे रहे थे। यही तो कर रहे थे ना कि जो अंतिम में बच जा रहा था उसका हम क्या कर देते थे, उल्टा कर देते थे। यहां पे भी सेम वही करेंगे कि जो अंतिम में बचेगा आपको क्या करना है, उसका उल्टा करना है। क्या करना है भैया, उसका उल्टा करना है। जो अंतिम में बच जाए उसका क्या करना है, उल्टा। जैसे ये क्वेश्चन आपके सामने है, ये सवाल आपके सामने है दोस्तों। अब इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। देखो क्या है, सबसे पहले बोला गया है अंतिम में देखो कि अब वह उत्तर दिशा की ओर बढ़ रहा है। किधर बढ़ रहा है, उत्तर दिशा की ओर। इसका मतलब यह हुआ कि आपको फाइनल डायरेक्शन दिया गया है और प्रारंभिक दिशा इनिशियल डायरेक्शन पूछी जानी है। <coughs> अगर इनिशियल डायरेक्शन पूछी गई है दोस्तों तो आप सिंपल क्या कर सकते हो, राइट और लेफ्ट काटिए, जो बच गया है उसका उल्टा कर दो। जैसे बोला गया if a person turns to his right after walking 100 metre, कोई व्यक्ति 100 मीटर दूरी चलने के बाद अपने दाईं ओर मुड़ता है और 50 मीटर चलता है, फिर से वो अपने दाईं ओर मुड़ता है और 100 मीटर चलता है, अंत में वो अपने बाईं ओर मुड़ता है और 20 मीटर चलता है, और उसके बाद बोला गया है कि अब उसका मुंह, अब वो उत्तर दिशा में जा रहा है, तो उसने स्टार्ट कहां से किया था? आपने कहा सर राइट से लेफ्ट कट गया, अब अंतिम में क्या बचा, राइट। आपको प्रारंभिक दिशा दी गई है, अंतिम पूछ, सॉरी अंतिम दी गई है, प्रारंभिक पूछी गई है, तो आप क्या करो, इसी राइट का उल्टा कर दो, क्या आएगा, लेफ्ट। और यहां पे आपने same N E S W N लिख दिया, N E S W N, north से एक बार लेफ्ट मुड़ना है, कौन सी डायरेक्शन आएगी, वेस्ट डायरेक्शन आएगी। क्लियर हुआ? बताओ कौन सी डायरेक्शन आएगी, वेस्ट डायरेक्शन आएगी। बताओ क्लियर हुआ? फटाफट बताओ क्लियर हुआ भाई? अरे बोल तो दो, क्लियर हुआ भाई? Option number B is the correct answer. छप्पन परसेंट लोगों ने आंसर दिया। शौविक, प्रतीक्षा, खुशी, भारती, कुणाल, आशीष, वैष्णवी, काजल, संजना और मोहम्मद जिक्रन, ये टॉप दस लोग हैं। अट्ठाईस लोगों ने सवाल का सही आंसर दिया है। क्लियर है भैया? बोलो बोलो। चलो तो इसी बात पे अगले क्वेश्चन का आंसर देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। एक बार करिए ट्राई, फटाफट फटाफट ट्राई करिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। करो भाई ट्राई। ये क्वेश्चन जब एग्जाम में आता है तो आपको बहुत समय लग जाता है, क्यों? क्योंकि आप फिगर बनाना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन इस सवाल में फिगर बनाने की कोई जरूरत है ही नहीं। आप सिंपल राइट और लेफ्ट काट सकते हैं, और अगर आपको इनिशियल बताना है, फाइनल दिया गया है, तो जो अंतिम में डायरेक्शन बच जाए उसका जस्ट उल्टा कर दीजिए, आप क्वेश्चन के आंसर तक बड़े आराम से पहुंच जाएंगे। ठीक है भाई, फटाफट बताओ।
क्लियर है भाई? अरे बोलो। चलो देखो क्या बोला गया, एक आदमी किसी दिशा में चलता है, नहीं पता आपको कौन सी दिशा है। 120 मीटर चलने के बाद अपने दाहिने मुड़ता है, किधर मुड़ा? राइट में मुड़ा, और 60 मीटर चला। कह रहा है फिर वो अपने बाएं मुड़ता है और 50 मीटर चलता है, फिर वो अपने दाहिने मुड़ता है और 60 मीटर चलता है, और फिर वो बाएं मुड़ता है 70 मीटर चलता है, और फाइनली वो अपने लेफ्ट मुड़ता है और 60 मीटर चलता है। ठीक है, अब उसके बाद बोला गया है कि वो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में पहुंच गया है, तो उसने स्टार्ट कहां से किया था? आपने कहा सर राइट से लेफ्ट गया, राइट से लेफ्ट गया, बचा लेफ्ट, लेफ्ट का उल्टा क्या हो जाएगा? राइट। अब नॉर्थ ईस्ट से आपको एक बार राइट मुड़ना है, तो आपको ये बहुत अच्छे से पता है north east, south east, south west, north west और नॉर्थ ईस्ट। अब नॉर्थ ईस्ट से आपको एक बार राइट मुड़ना है, तो आप कौन सी डायरेक्शन में आओगे? साउथ ईस्ट में। तो आपके क्वेश्चन का आंसर क्या है? Option number C, south east is the correct answer. Option number C will be the correct answer. ठीक है भाई, ऑप्शन नंबर सी आपके सवाल का सही उत्तर है। 39% लोगों ने आंसर दिया, वैष्णवी, अंश, अलीशा, भारती, श्वेता, आशीष, खुशी, शिवम, सुब्रजीत और संजना, ये टॉप 10 लोग हैं। कुल 23 लोगों ने सवाल का सही उत्तर दिया है। बताओ क्लियर हुआ या नहीं हुआ? क्लियर हुआ या नहीं हुआ? फटाफट बताओ, क्या यह बात क्लियर हुई या नहीं हुई? जब भी आपसे अंतिम दिशा पूछी जाए, अंतिम दिशा दी जाए, ठीक है भाई, आपसे बोला गया है कि अंतिम में कौन सी दिशा में पहुंच गया था? उत्तर पूर्व दिशा में। जब भी अंतिम दिशा दी जाए, प्रारंभिक पूछी जाए, राइट लेफ्ट काटने के बाद जो बच जाए उसका उल्टा कर दो, वही आपका आंसर। कर लोगे इस टाइप का क्वेश्चन? फटाफट बताओ, क्या इस टाइप का क्वेश्चन हो जाएगा क्या? चलो इस टाइप का क्वेश्चन हो जाएगा तो इस सवाल को और सॉल्व करके बता दीजिए मुझे, इस क्वेश्चन को और सॉल्व करके बता दीजिए फटाफट कि क्या आंसर आने वाला है इस सवाल का। करिए जरा फटाफट ट्राई कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। बोलो, इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है? बोलो भाई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है? और एक बार मेरे सारे के सारे जितने भी शेर देख रहे हैं वो सारे दोस्त अपने दोस्तों को एक बार जो है ना बता देंगे कि क्लास स्टार्ट हो चुकी है और वो क्यों इतने पीछे रह गए, कहाँ घूम रहे हैं। आज तो इंडिया पाकिस्तान का मैच भी नहीं है, वो तो कल है शायद, है ना, वो तो कल है। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। बोला गया है एक आदमी 80 मीटर सीधा चलने के बाद अपने दाईं ओर मुड़ता है, ठीक है, और 20 मीटर चलता है। इसके बाद वह बाईं ओर मुड़कर 40 मीटर चलता है, फिर वो बाईं ओर मुड़ता है 50 मीटर चलता है, अंत में बाईं ओर मुड़कर तीस चालीस मीटर चलता है। यदि व्यक्ति दक्षिण पश्चिम साउथ वेस्ट डायरेक्शन में जा रहा हो, उसने स्टार्ट कहां से किया था? बहुत ध्यान से समझो जिसको नहीं समझ में आया। राइट से लेफ्ट गया, इसका तो कोई मैटर है ही नहीं। जो आपके पास ये दो बार लेफ्ट बचा है, इसको आप क्या करें, दो बार राइट में चेंज कर दें, हाँ है ना। ये दो बार आपको लेफ्ट आप मुड़े हैं तो साउथ वेस्ट में गए हैं, तो उसको आपने क्या किया, दो बार राइट कर दिया। अब साउथ वेस्ट से आपको दो बार राइट चलना है। ये नॉर्थ ईस्ट है, ये साउथ ईस्ट है, ये साउथ वेस्ट है, ये नॉर्थ वेस्ट है, ये नॉर्थ ईस्ट है। नौ, आपको पता है कि साउथ वेस्ट से दो बार राइट चलना है, पहला राइट नॉर्थ वेस्ट, दूसरा राइट नॉर्थ ईस्ट। तो आपका आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर ए आएगा। North east is the correct answer, option number A. देखो 76% लोगों ने आंसर दिया। Warrior, defaulter, Zahid, Sanjana, mysterious, Sonakshi, Mansi, Anish, Khushi और काजल ओझा टॉप 10 लोग हैं। और कुल अब की बार 56 लोगों ने शानदार तरीके से आंसर दिया है। अब तो क्लियर हो गया होगा, फटाफट बताओ, अब तो क्लियर हुआ होगा ये सवाल या अभी भी नहीं हुआ? अगर अभी भी नहीं हुआ तो फटाफट बताओ, अब तो क्लियर हो गया होगा ना। अभी भी नहीं हुआ तो एक क्वेश्चन और करो, एक क्वेश्चन और करके बताइए कि इस सवाल का उत्तर क्या आएगा, इस सवाल का उत्तर क्या आएगा ये और बताइए, अब और क्लियर हो जाएगा। करो भाई, इस क्वेश्चन का आंसर और बताइए, बोलो भाई। अभी फिटनेस कह रहे हैं सर प्लीज डेको डाको ना प्लीज, क्या है ये, लिखा तो सही से करो। बोलिए भाई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है? देखो बोला गया एक आदमी किसी दिशा में चलता है, 200 मीटर चलने के बाद अपने लेफ्ट मुड़ता है और 80 मीटर चलता है, लेफ्ट मुड़ता है 80 मीटर चलता है, फिर उसके बाद चार बार लगातार, ये क्या बोला गया है, after it he takes consecutive four right turn, चार बार लगातार वो राइट टर्न मुड़ता है, तो एक राइट, दो राइट, तीन राइट, चार राइट, या डायरेक्ट चार बार राइट भी लिख सकते थे। और हर बार वो 50 मीटर चला है। अगर व्यक्ति नॉर्थ डायरेक्शन में जा रहा था तो बताओ उसने स्टार्ट कहां से किया था? आपने कहा सर लेफ्ट से गया राइट, बचा तीन बार राइट, इसको हम किस में चेंज कर दें, तीन बार लेफ्ट में, और यहां लिख दें N E S W N. North से आपको तीन बार लेफ्ट मुड़ना है, पहला लेफ्ट वेस्ट, दूसरा लेफ्ट साउथ, तीसरा लेफ्ट ईस्ट। तो आंसर क्या आएगा, east. Option number A is the correct answer. Answer क्या आएगा, ऑप्शन नंबर ए आपके सवाल का सही उत्तर आएगा।
Option number A will be the correct answer. 45% लोगों ने आंसर दिया। खुशी, वॉरियर, वैष्णवी, जतिन, आयशा, जाहिद, कसक, श्वेता, पलक, मिस्टीरियस, ये टॉप 10 लोग हैं और कुल 33 लोगों ने सवाल का सही उत्तर दिया है। ठीक है भाई, चलो अब आ जाते हैं हम दूसरे टाइप पे। अभी तक हमने क्या देखा, मल्टीपल टर्न वाले सवाल देख लिए, उसके बाद लैंग्वेज वाले सवाल देख लिए जहां पे राइट और लेफ्ट काट के आप आंसर बता सकते थे। अब हम डिग्रीज वाले सवाल देखेंगे। कौन से वाले? कि डिग्री के हिसाब से मूवमेंट होती है वो वाले सवाल देखेंगे। ठीक है, तो वो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, डिग्री वाला पहला क्वेश्चन आपके सामने है। जरा दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर निकालना है, एक बार फटाफट ट्राई करिए। अभी फिटनेस कह रहे हैं मेरा आरएस एग्जाम का प्री एग्जाम पास हो गया, हो जाएगा इस बार। अच्छा हो जाएगा, चलो बहुत बढ़िया, कॉन्ग्रेचुलेशन हो जाएगा तो एडवांस कॉन्ग्रेचुलेशन है आप। ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। बोला गया एक आदमी उत्तर दिशा में जाता है, किधर जाता है? देखो डिग्रीज डिग्री को भी हम काट सकते हैं, जैसे राइट और लेफ्ट को हम काट रहे हैं वैसे एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज को भी काट सकते हैं। कैसे? देखो बोला गया है कि 45 डिग्री क्लॉकवाइज मुड़ता है, ठीक है, then he turns 90 degree anti clockwise, फिर 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज मुड़ता है, फाइनली 135 डिग्री क्लॉकवाइज मुड़ता है। अब आप मुझे बताओ ये मिला जुला के 180 डिग्री क्लॉकवाइज हो गया और 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज हो गया। अब मान लो आप किसी भी दिशा में हो, मान लो ये नॉर्थ ही डायरेक्शन है, नॉर्थ डायरेक्शन में चल के 90 डिग्री में क्लॉकवाइज मुड़ू और 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज मुड़ू, कौन सी डायरेक्शन में आ जाऊंगा? उसी में आ जाऊंगा जिसमें मैं चल रहा था। मतलब आपने कहा सर 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज से 90 डिग्री क्लॉकवाइज कैंसिल आउट हो गया, तो आपके पास बचा क्या? 90 डिग्री क्लॉकवाइज बच गया, क्योंकि ये 90 90 कटा है तो यहाँ 180 था तो 90 तो बचेगा। और 90 डिग्री क्लॉकवाइज का मतलब क्या होता है? राइट डायरेक्शन ही होता है ना। तो आपने कहा sir N E S W N, north से एक बार राइट मुड़ना है, कौन सी डायरेक्शन आ गई? ईस्ट डायरेक्शन आ गई। कौन सी डायरेक्शन आई भैया? ईस्ट डायरेक्शन आई। Option number C correct answer है। 78% लोगों ने आंसर दिया। प्रतीक्षा, अंश, मोहम्मद जिकरन, वॉरियर, खुशी, जादूगर, निखिल, मिस्टीरियस, भारती, लक्ष्य, जतिन, आयशा, और इसी तरीके से कुल 44 लोगों ने सवाल का सही उत्तर दिया है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त, बहुत उम्दा। ठीक है भाई। सर क्वेश्चन धुंधला दिख रहा है, अपना पिक्सल बढ़ा लो, क्वेश्चन सही दिखने लग जाएगा। ठीक है, वहां पे पिक्सल आता है ना, पिक्सल बढ़ा लो, डेटा बचाने के लिए आपने पिक्सल घटा रखा होगा। अच्छा आज 200 पता नहीं पूरा हो पाएगा कि नहीं, ये आप ही लोगों के ऊपर डिपेंड करता है, पता नहीं आप चाह रहे हो नहीं चाह रहे हो। देखो अगला क्वेश्चन बताओ फटाफट क्या आएगा। अगला क्वेश्चन बताइए भाई साहब क्या आएगा।
अगले क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, फटाफट बताओ। देखो बोला गया एक आदमी नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में जा रहा है, उसके बाद वह 45 डिग्री दक्षिणावर्त दिशा में घूमता है, इसके बाद वह तीन बार 45 डिग्री दक्षिणावर्त दिशा में घूमता है और 90 डिग्री वामावर्त दिशा में घूमता है और अंत में फिर से 90 डिग्री वामावर्त दिशा में घूमता है। तो व्यक्ति का मुंह कौन सी दिशा में है? व्यक्ति का मुंह कौन सी दिशा में? आपने कहा मेरे प्यारे दोस्तों कि सर नॉर्थ ईस्ट में जा रहा था, कोई बात नहीं, जाने दो, इसे हम पकड़ेंगे, नॉर्थ ईस्ट में जा रहा है। उसके बाद देखो ये 45 डिग्री क्लॉकवाइज और उसके बाद बोला तीन बार 45 डिग्री क्लॉकवाइज, तो तीन इंटू पैंतालीस डिग्री क्लॉकवाइज कर दें तो हम कितना मिल जाएगा हमें 135 डिग्री क्लॉकवाइज, ठीक है। और उसके बाद बोला गया 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज और वापस में 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। अब आपने कहा सर 135 और 45 कितना हुआ 180 डिग्री क्लॉकवाइज, और 90 प्लस 90 कितना हुआ 180 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। आपने कहा सर ये दोनों आपस में कट गए, रिजल्टेंट तो जीरो हो गया, इसका मतलब वो उसने स्टार्ट, वो जा किधर रहा है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में ही जा रहा है। Option number B is the correct answer. Option number B ही इस सवाल का सही उत्तर था, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है भैया, ऑप्शन नंबर बी ही सवाल का सही उत्तर था। चौसठ परसेंट लोगों ने आंसर दिया। जिक्रन, निखिल, छोईमोई, मानसी, वॉरियर, डिफॉल्टर, जाहिद, वैष्णवी, लक्ष्य, सिमी, ये टॉप दस लोग हैं और कुल बयालीस लोगों ने सवाल का उत्तर सही दिया है। तो जैसे आप राइट और लेफ्ट काट रहे थे वैसे आप क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज भी काट सकते हैं। इसमें क्या दिक्कत वाली बात है, कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं इसमें। एक क्वेश्चन और आप कर दीजिए, फिर हम इसमें बढ़ेंगे दूसरे पार्ट पे। ठीक है भाई, एक क्वेश्चन और कर दो, हम फिर दूसरे पार्ट पे पढ़ते हैं। इस सवाल का उत्तर आप मुझे बता दीजिए। तो आप बुला तो दो वैष्णवी, थंबनेल में प्रैक्टिस सेट लिखा था शायद इसलिए लोग नहीं आए, तो आप उन्हें बुलाओ, बोल दो कि टॉपिक वाइज ही प्रैक्टिस सेट चल रहा है। ये बुलाने का काम तो आप ही लोगों का है, नहीं बताने का काम। बताओ भाई, बोला गया है कि एक आदमी नॉर्थ वेस्ट में उसका मुंह है, 135 डिग्री क्लॉकवाइज मुड़ता है, 135 डिग्री वापस क्लॉकवाइज मुड़ता है, 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज मुड़ता है और फिर 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज मुड़ता है, तो कौन सी डायरेक्शन में जा रहा है? देखो यहाँ सबसे पहले तो उसका मुंह किधर था, नॉर्थ वेस्ट में। अब नॉर्थ वेस्ट में मुंह था तो 135 डिग्री एंटी सॉरी क्लॉकवाइज मुड़ा, फिर 135 डिग्री क्लॉकवाइज मुड़ा, फिर कह रहा है 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज मुड़ा, वापस 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज मुड़ गया। अब कहा जा रहा है कि सर 270 डिग्री तो ये क्लॉकवाइज मुड़ा और 90 डिग्री सर एंटी क्लॉकवाइज मुड़ा। आपने कहा सर 90 से 90 गया और बचा कितना, 180 डिग्री क्लॉकवाइज। 180 डिग्री क्लॉकवाइज का मतलब क्या होता है, अपोजिट ही तो होता है। बोलो हाँ है ना, 180 डिग्री का मतलब अपोजिट होता है। अब आपसे बोला गया है नॉर्थ वेस्ट का अपोजिट बताओ क्या होगा।
अब आप सीधा सीधा, या फिर ये भी कह सकते हो अगर 180 डिग्री को आपके क्लॉकवाइज को आप कह सकते हो दो बार राइट मोड़ना, एक बार राइट 90 डिग्री प्लस एक बार राइट 90 डिग्री, तो आप कह सकते हो ना कि दो बार राइट मुड़ा है, ये भी आप कह सकते हो। तो नॉर्थ वेस्ट आपको पता है ये सब डायरेक्शन का भी सीक्वेंस है, north east, south east, south west, north west और नॉर्थ ईस्ट। अब आपने कहा सर नॉर्थ ईस्ट से, सॉरी नॉर्थ वेस्ट से दो बार राइट मुड़ना है, तो नॉर्थ ईस्ट के बाद वापस क्या आएगा, साउथ ईस्ट। तो नॉर्थ वेस्ट से एक बार राइट नॉर्थ ईस्ट, दूसरे बार राइट साउथ ईस्ट, दूसरे बार राइट क्या आएगा, साउथ ईस्ट आएगा। तो इस सवाल का उत्तर ऑप्शन नंबर डी आएगा। बहुत सारे लोगों ने लेकिन सवाल का उत्तर गलत कहीं ना किया हो, मुझे इस बात का देखो बहुत बढ़िया है, सत्तर परसेंट के आसपास लोगों ने आंसर दिया है। Pratiksha, Zikran, Ishu, Ankit, don't know, defaulter, warrior, Nazuk, Lakshya और अमायरा, ये टॉप दस लोग हैं और कुल छियालीस लोगों ने सवाल का सही आंसर दिया है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, बहुत ही जबरदस्त। ठीक है भाई, क्लियर है दोस्तों? फटाफट बोल तो दो, क्लियर है? अरे क्लियर है तो कर लोगे इस टाइप का क्वेश्चन? बोलो, इस टाइप का क्वेश्चन आप कर पाएंगे क्या? फटाफट बताइए, क्या इस टाइप का क्वेश्चन कर लेंगे आप? कर लेंगे ना? चलो, अगर इस टाइप का क्वेश्चन कर लेंगे तो अब आ जाते हैं हम सब डायरेक्शन वाले क्वेश्चन। अब हम किस पे आएंगे? सब डायरेक्शन वाले क्वेश्चन। जैसे ये क्वेश्चन आपके सामने कई बार एग्जाम में आ जाता है, ठीक है, आपके सामने ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ जाता है, जहां पे एक डायरेक्शन को दूसरा डायरेक्शन मान लिया जाता है। तो मान क्या लिया जाता है, वैसी मूवमेंट की जाती है उस डायरेक्शन में कि वो जिस डायरेक्शन की बात कर रहे हैं वो कुछ और बन जाता है, कोई और डायरेक्शन बन जाती है। जैसे यहां देखो बोला गया उत्तर पूर्व पश्चिम बन जाए, दक्षिण पूर्व उत्तर बन जाए, उत, और दक्षिण प, दक, उत्तर दक्षिण पश्चिम बन जाए, और इसी प्रकार यह क्रम जारी रहे तो पश्चिम क्या बन जाएगा। बहुत ध्यान से समझो, सबसे पहले मैं बेसिक तरीके से आपको बताता हूं, ठीक है। जरा देखो, आपसे आपके सामने ये एक फिगर है, बोला गया है ये नॉर्थ है और ये नॉर्थ ईस्ट है, ठीक है भाई, और ये ईस्ट है, ये साउथ है, ये वेस्ट है। आपसे बोला गया है कि उत्तर पूर्व ये है, उत्तर पूर्व क्या बन जाए, पश्चिम बन जाए। अब उत्तर पूर्व पश्चिम अब कहने से तो बन नहीं जाएगा, उत्तर पूर्व पश्चिम क्या आप कहने से बन जाएगा क्या? नहीं। इसका मतलब हमने इस डायरेक्शन, इस फिगर में कुछ ना कुछ ऐसी रोटेशन की है कि ये नॉर्थ ईस्ट वाली डायरेक्शन कहाँ पहुंच गई है, यहां पे पहुंच गई है। अब डायरेक्शन में कर क्या सकते हैं आप, रोटेट करवा सकते हैं, घुमा सकते हैं। तो आप नीचे से भी घुमा सकते हैं, आप ऊपर से भी घुमा सकते हैं। घुमाने के दौरान आपको हमेशा देखना है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कौन सी है, न्यूनतम दूरी कौन सी है। अब आपने कहा सर मैं यहां से अगर यहां जाऊं ठीक है, तो नॉर्थ ईस्ट से अगर मैं नॉर्थ गया तो 45 डिग्री गया, और फिर नॉर्थ से मैं वेस्ट गया तो 90 डिग्री गया। तो मैं कह सकता हूं कि जब मैं यहां से यहां तक आया था सर तो 135 डिग्री मैंने मूवमेंट करी थी, और कौन सी डायरेक्शन में करी थी? एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। और जब भी ऐसे सवाल आए आप सीधा सीधा ऑप्शन ढूंढो, कहीं कैन नॉट बी डिटरमाइन तो नहीं है, कहीं ऐसा सवा, ऐसा ऑप्शन तो नहीं है कि जिसमें लिखा हो ज्ञात नहीं किया जा सकता, ठीक है। अगर वो ना हो तो जो पहली डायरेक्शन है, हमने सिर्फ यही चेक किया है, इसी के बेस पे फाइनल आंसर दे देंगे। इसी के बेस पे आप क्या देंगे? पश्चिम का आंसर देंगे, क्योंकि बाकी की ये जो भी मूवमेंट है ना वो सेम इसी तरीके को फॉलो, इसी पैटर्न को फॉलो कर रही होगी और इतना ही रोटेट हो रही होगी 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज में, ठीक है। तो आपसे पूछा किसके बारे में गया है? वेस्ट के बारे में। वेस्ट को आप किधर मुड़ा दो? 135 डिग्री, कौन सी डायरेक्शन में? एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो आपको पता है वेस्ट से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर 90 डिग्री जाए तो साउथ में जाएंगे, और, और कितना चलना है? 45 डिग्री। तो ये कहां पहुंच गए आप? साउथ ईस्ट में। तो अगर मैं वेस्ट से 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करूंगा, अगर वेस्ट से 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करूंगा तो मैं कहां पहुंच जाऊंगा? साउथ ईस्ट में पहुंच जाऊंगा। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। बताओ क्लियर हुआ? मात्र 12% लोगों ने आंसर दिया, इसका मतलब क्लियर हुआ नहीं है। शार्विल, लक्ष्य, दीक्षा, वैष्णवी, संजना, अर्जू और गेमर। तो घबराना नहीं, अभी और सवाल करेंगे हम इसी टाइप के, ठीक है। इसके पहले वाला क्लास कहाँ मिलेगा? प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप जाके वहां चेक कर लेना। पहली क्लास, एक ही क्लास बीती है। और घबराना नहीं अगर इस सवाल का उत्तर नहीं आया, लेकिन आपको पता चल गया कि करना कैसे है। तो अगला क्वेश्चन आप एक बार ट्राई करेंगे, अगले क्वेश्चन को भी वापस मैं बताऊंगा, लेकिन धीरे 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 आपको ये तरीका भी समझ में आ ही जाएगा, ठीक है। एक बार करो जरा फटाफट क्वेश्चन ध्यान से पढ़ो। उत्तर पूर्व पश्चिम बन जाए तो यही उत्तर पूर्व है और ये पश्चिम बन गया। तो आपसे पूछा गया है कि पश्चिम क्या बन जाएगा, आप ध्यान से पढ़ लो एक बार, मैंने तो पढ़ लिया। अगला बताइए भाई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है? बोलो भाई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है? बोला गया नॉर्थ बिकम्स नॉर्थ ईस्ट। यहां पे हमने फिगर बना दिया। अब देखो पहली बार आपको फिगर बनाने की जरूरत पड़ी है इस टाइप के क्वेश्चन। नॉर्थ को हम नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं, ठीक है भाई। नॉर्थ को क्या बोलते हैं? North east. इसका मतलब नॉर्थ से हम आए हैं तो 45 डिग्री किधर चले हैं? क्लॉकवाइज डायरेक्शन। किधर चले हैं हम? 45 डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन। उसके बाद तुरंत हमने पढ़ा कहीं भी can not be determine option में नहीं है। अगर नहीं है तो सीधा सीधा आपको साउथ के बारे में बताना है। साउथ को भी आप 45 डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जब रोटेट करवाओगे, घुमाओगे, तो 45 डिग्री अगर क्लॉकवाइज चलेगा साउथ तो कहां पहुंच जाएगा? साउथ वेस्ट में पहुंच जाएगा। कहां पहुंच जाएगा? साउथ वेस्ट में। Option number D is the correct answer.
कहां पहुंचेगा भैया? साउथ वेस्ट में पहुंचेगा। क्लियर है? Option number D is the correct answer. C कैसे आंसर दे रहे हो आप लोग? तुक्का मारना थोड़ी छोड़ दोगे आप। क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलना है, एंटी क्लॉकवाइज नहीं। ठीक है। वैष्णवी, लक्ष्य, निखिल, खुशी, आशीष, जिगलीफाई, श्याम, सोनाक्षी, सीमा, मोहम्मद जिक्रन, ये टॉप दस लोग हैं। चौवन लोगों का आंसर सही आया है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। ठीक है भाई, चलो अगला क्वेश्चन देखो जरा। अगले क्वेश्चन का आंसर निकालो फटाफट कि अगले सवाल का उत्तर क्या आने वाला है। करिए एक बार ट्राई फटाफट। तो सारे डायरेक्शन को बेटा चेक कर रहे होते तो वैष्णवी सारे डायरेक्शन को हमें चेक करने की जरूरत पड़ती, सारे डायरेक्शन को चेक करने की जरूरत पड़ती। ठीक है भाई, बोलो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, फटाफट बताओ। बोला गया south east becomes south west. आपको ये बात बोली गई है क्या कि साउथ ईस्ट को साउथ वेस्ट कहते हैं। ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये साउथ है, ये वेस्ट है। ठीक है, अब देखो साउथ ईस्ट की डायरेक्शन आपकी ये वाली है। साउथ ईस्ट को हम क्या कहते हैं? साउथ वेस्ट कहते हैं। साउथ ईस्ट को अगर हम साउथ वेस्ट कहेंगे तो आप कहोगे सर साउथ ईस्ट से जब मैं साउथ वेस्ट जाऊंगा तो ये 45 ये 45 मिला के कितने डिग्री हो गया? 90 डिग्री। और कौन सी डायरेक्शन में हुआ? साउथ ईस्ट को साउथ वेस्ट कहते हैं। अच्छा, इसका उल्टा बहुत सारे लोग पढ़ लेंगे, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है सवाल में कि south east become south west. South east को साउथ वेस्ट कहते हैं, इसका कतई मतलब ये नहीं हुआ कि साउथ वेस्ट को साउथ ईस्ट भी कहेंगे। इसका बिल्कुल भी ये मतलब नहीं होता है कि साउथ वेस्ट को साउथ ईस्ट कहेंगे। जिसके बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है उसी की रोटेशन करनी है। अगर मैं आपसे कहूं कि मैं आपसे प्यार करता हूं, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं हुआ कि आप भी मुझसे प्यार करते होंगे, लेकिन मेरी तरफ से क्लियर हुआ कि मैं आपसे प्यार करता हूं। ठीक है भाई, तो ऐसे ही साउथ ईस्ट को साउथ वेस्ट कहते हैं, इसका बिल्कुल मतलब नहीं है कि साउथ वेस्ट को साउथ ईस्ट कहेंगे। ठीक है भाई, अब जरा देखो, ये भाई साहब 90 डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेशन हो रही है। हमने ऑप्शन देखा कहीं कैन not be determine नहीं है, तो हमने कहा कि सर उत्तर पश्चिम बन जाए और इसी प्रकार क्रम जारी रहे तो दक्षिण क्या बनेगा। आपको साउथ डायरेक्शन को 90 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट करवाना है। अब आप बताओ साउथ को 90 डिग्री क्लॉकवाइज में रोटेट करवाओगे तो ये साउथ कहां पहुंच जाएगा? वेस्ट में पहुंच जाएगा। तो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए। आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर ए आएगा। वैष्णवी, निखिल, दीक्षा, आशीष, संदीप, डिफॉल्टर, श्याम भक्त, सोनाक्षी, छोईमुई, आयशा, ये टॉप दस लोग हैं और कुल तिरसठ लोगों का उत्तर सही आया है। ठीक है भाई, क्लियर है भाई?
हाँ मैथ के स्टूडेंट है, मान लेते हैं। बेटा अगर आप ऐसा मान लोगे ना तो सामने का रिएक्शन भी आ सकता है। कोई कह रहा था कि न्यूटन का लॉ है, एक बार करके देखो न्यूटन का लॉ अप्लाई, पता चल जाएगा। चलो अगले क्वेश्चन का आंसर बताओ, इस सवाल का उत्तर बता दो, फिर हम बढ़ते हैं अगले टाइप पे। इस क्वेश्चन का आंसर बता दीजिए, फिर हम अगले टाइप पे बढ़ेंगे। फटाफट बताइए, बोलो भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, फटाफट बताइए। इस सवाल का उत्तर क्या आएगा? आया भाई आंसर? इस क्वेश्चन सवाल देखते ही नहीं है, बस मार दो, जैसे ही सवाल दिखा ए बी सी डी कुछ ना कुछ तो होगा ही आंसर है। बोलो भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, फटाफट बताओ। बोला गया south west becomes north east. South west को क्या कहा जाता है? नॉर्थ ईस्ट कहा जाता है। अब जरा देखो ध्यान से, ये आपकी डायरेक्शन है साउथ वेस्ट, इस साउथ वेस्ट को क्या कहा जाता है? नॉर्थ ईस्ट। चाहे आप कह सकते हो 180 डिग्री क्लॉकवाइज या 180 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, मर्जी आपकी है, सीधा अपोजिट देखना है। तो आपसे पूछा गया है कि वेस्ट को क्या कहेंगे। अब आप बताओ वेस्ट को, जब साउथ वेस्ट को नॉर्थ ईस्ट कहते हो तो वेस्ट को क्या कहना पड़ेगा? ईस्ट कहना पड़ेगा। क्या कहना पड़ेगा? ईस्ट कहना पड़ेगा। Option number C will be the correct answer. Option number C सवाल का सही उत्तर है। ठीक है भाई। अनीशा, वैष्णवी, जिगलीफाई, दीक्षा, आयशा, लक्ष्य, सोनाक्षी, डिफॉल्टर, सीमा, भारती, ये टॉप दस लोग हैं और कुल इकसठ लोगों का आंसर सही आया है। ठीक है भाई, क्लियर है भाई? चलिए, अगर क्लियर है मेरे प्यारे दोस्तों तो अब हम आ जाते हैं जहां पे आपको फिगर बनानी पड़ती है, जहां पे आपको फिगर बनाना पड़ेगा और उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, डिस्टेंस का भी मैटर थोड़ा बहुत समझना पड़ेगा। तो अब हम आते हैं डिस्टेंस। आपको ये बहुत अच्छे से पता है कि जब भी हम डिस्टेंस निकालते हैं दोस्तों, उसके लिए हम एक पाइथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल करते हैं। और पाइथागोरस थ्योरम ये कहता है कि अगर मान लो कोई भी राइट एंगल ट्रायंगल है, ए बी और सी, जो राइट एंगल है बी पे, ए बी को हम क्या बोलते हैं? परपेंडिकुलर बोलते हैं। ठीक है, ए बी को हम परपेंडिकुलर बोलते हैं, लंब बोलते हैं, बी सी को हम बेस बोलते हैं, आधार बोलते हैं, और ए सी को हम हाइपोटेनियस बोलते हैं, कर्ण बोलते हैं। ठीक है भाई, ये सारे दोस्तों को पता होगा, इस चीज को अप्लाई करेंगे अभी। ठीक है, तो अगर आपको ये बहुत अच्छे से पता है कि एसी का स्क्वायर हमेशा किसके बराबर होता है, ए बी के स्क्वायर और प्लस में बीसी के स्क्वायर। ठीक है, तो अगर मुझे एसी की वैल्यू निकालनी हुई हुआ करे तो मैं क्या करूं, रूट चढ़ा दूं ए बी के स्क्वायर और प्लस में बीसी के स्क्वायर के बराबर। अगर मुझे मान लो बीसी की वैल्यू निकालनी हो तो क्या करूंगा, रूट ऑफ एसी का स्क्वायर माइनस ए बी का स्क्वायर कर दूंगा। और अगर मुझे ए बी की वैल्यू निकालनी हो तो क्या करूंगा, आप कहोगे सर रूट ऑफ एसी का स्क्वायर माइनस में आपको बीसी का स्क्वायर करना है। और यही तरीके से आप एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और क्या निकालते हैं, डिस्टेंस निकालते हैं। ठीक है, अब जरा देखो कुछ पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स होते हैं, अगर वो ट्रिपलेट आपको याद रहते हैं, पता रहते हैं, तो आप क्वेश्चन का आंसर फिगर बनाने के बाद कैलकुलेट नहीं करते हो, तुरंत आंसर बताते हो। कैसे? देखो तीन, चार और पांच एक ट्रिपलेट होता है। अगर किसी भी मान लो कोई भी एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, ए बी और सी, अगर ए बी की वैल्यू चार किलोमीटर है, बी सी की वैल्यू तीन किलोमीटर है, तो आपने देखा कि तीन और चार यूज हुआ है, तो ए सी की वैल्यू हमेशा कितनी होगी, पांच किलोमीटर। हमेशा कितनी होती है, पांच किलोमीटर, क्योंकि आपको ये बहुत अच्छे से पता है कि ए बी का स्क्वायर सोलह, बी सी का स्क्वायर नौ, सोलह और नौ पच्चीस, जो पांच के स्क्वायर के बराबर होगा। ठीक है, तो अगर इसी में आगे बढ़ाएं हम ट्रिपलेट निकालने की कोशिश करें तो देखो छह, आठ और दस, ये भी क्या है, एक ट्रिपलेट है। जैसे मैंने कहा कि कोई राइट एंगल ट्रायंगल है दोस्तों ए बी सी, जो राइट एंगल है बी पे, मैंने कहा ए बी की वैल्यू छह किलोमीटर, बी सी की वैल्यू आठ किलोमीटर, तो ये कंफर्म है कि ए सी की वैल्यू कितनी आएगी, दस किलोमीटर। ये वैल्यू अगर आपको याद रह जाती है तो क्वेश्चन का आंसर आप बड़े आराम से निकाल पाते हैं। ठीक है भाई, बहुत आराम से ये क्वेश्चन का आंसर तब निकलता है जब आपको वैल्यूज पता है। जैसे अगर मैं आपसे बोलूं कि ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है ए बी और सी, अच्छा देखो ध्यान से, इस टाइप के क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में, तो इसके लिए भी आप बहुत ध्यान से समझना इस बात। मैंने कहा अगर ए बी की वैल्यू ए है और बी सी की वैल्यू ए है और मैं आपसे ए सी की वैल्यू पूछ लूं कि ये कितनी होगी, तो आप कहोगे सर ए सी का स्क्वायर होता है ए बी के स्क्वायर और प्लस में बी सी के स्क्वायर के। ए बी की वैल्यू ए है और ए का स्क्वायर, बी सी की वैल्यू भी ए है, ए का स्क्वायर, दोनों का सम टू ए स्क्वायर। तो अगर मैं आपसे सिर्फ ए सी की बात करूं तो आप क्या कहोगे sir, root two into A बनेगा।
इसका मतलब अगर किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में परपेंडिकुलर और बेस का मेजरमेंट अगर बराबर होता है तो हाइपोटेन्यूज हमेशा रूट टू के मल्टीपल से आगे बढ़ता है। हमेशा किससे बढ़ता है? अब इसके लिए आप वर्गमूल ये वाला जो कॉन्सेप्ट लगाते हैं ना, ये आपके टाइम टेकिंग कॉन्सेप्ट है, ठीक है। ये आपका समय बर्बाद करता है एग्जाम में जो आप इस ये तरीका लगाते हैं। जैसे मान लो मैं कहूं कि इस राइट एंगल ट्रायंगल में इसकी वैल्यू 10 किलोमीटर है और इसकी वैल्यू भी 10 किलोमीटर है, तो इसकी वैल्यू कितनी होगी? डायरेक्ट दस रूट दो किलोमीटर होगी। इसका उल्टा मैं आपसे बोल दूं, अगर मैं आपसे बोल दूं प्यारे दोस्तों कि एक राइट एंगल ट्रायंगल में इसकी वैल्यू 10 किलोमीटर है और इसकी दस रूट दो किलोमीटर है, तो इसकी वैल्यू बताओ क्या होगी? आपको ये कंफर्म पता है कि ये दस रूट दो है, इसका मतलब इसकी वैल्यू अगर 10 है तो इसकी वैल्यू भी 10 होनी पड़ेगी। क्लियर है भाई? तो इसी बेस पे हम किसी भी सवाल का आंसर निकाल पाते हैं, इसी बेस पे हम किसी भी क्वेश्चन का आंसर निकाल पा, पाते हैं। ठीक है भाई, क्लियर है भाई? बोलो क्लियर हुआ? अगर ये बात क्लियर है दोस्तों तो अब हम आते हैं सवाल पे, और पहला क्वेश्चन आपके सामने है, जरा इस क्वेश्चन का आंसर निकालने की कोशिश करो। और ऐसे सवालों के लिए ध्यान रखिएगा, आपको एक छोटी सी फिगर बनानी पड़ेगी। अगर आप फिगर नहीं बनाएंगे तो क्वेश्चन का आंसर निकाल नहीं पाएंगे। ठीक है, तो एक बार फिगर बनाने की कोशिश करेंगे, सारे के सारे दोस्तों को एक बार फिगर बनाने, बनाना पड़ेगा। उसके लिए मैंने आपको कल की क्लास में ही बोला था कि कॉपी पेन लेके बैठा करो, है ना। बोलो भाई, तीन पत्ती, क्या पता लड़का है लड़की है, लेकिन इसकी हरकतें बहुत गंदी हैं। और मुझे ऐसा लग रहा है सुबह सुबह दस बज गया क्या? अच्छा साढ़े ग्यारह हो रहा है, हाथ पर तो दुकान खुल गया होगा। सुबह सुबह लाइन में लग के ले लिया इनने आज। बताओ भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, फटाफट बताओ। देखो जरा ध्यान से, बोला गया एक आदमी पूरब दिशा में जा रहा है और 100 मीटर चलने के बाद वो अपने बाएं मुड़ता है। पूरब दिशा में 100 मीटर चला है, ठीक है, 100 मीटर चलने के बाद अपने बाएं मुड़ा है, लेफ्ट मुड़ा है, और कितना चला है? 25 मीटर। ठीक है भाई, कहा जा रहा है फिर वो अपने लेफ्ट मुड़ता है और 45 मीटर चलता है, फिर वो अपने लेफ्ट मुड़ा कितना गया? 45 मीटर, और कहा जा रहा है फाइनली अपने लेफ्ट मुड़ता है और 25 मीटर चलता है। अब आपको पता है ये 25 मीटर, तो यहां से यहां तक की दूरी 25 मीटर, दोनों इक्वल दूरी होगी। आपसे पूछा किसके बारे में गया है?
पूछा गया कि how far is he from the starting point, प्रारंभिक बिंदु से वो कितनी दूरी पे है, ये वाली दूरी आपसे पूछी जा रही है। आप कहोगे सर ये कंप्लीट दूरी तो 100 मीटर की थी, और आपको पता है सर यहां से लेकर यहां तक अगर 45 है तो ये दूरी भी कितने मीटर की होगी, 45 मीटर की होगी। तो 100 में से अगर 45 माइनस कर दे तो जो दूरी बच गई वो दूरी ये कहलाएगी। तो 100 मीटर में से आपने क्या माइनस कर दिया, 45 मीटर, निकल के कितना आया, 55 मीटर। कितना निकल के आया भैया, 55 मीटर। ऑप्शन नंबर सी आपके क्वेश्चन का सही answer, option number C is the correct answer. 96% लोगों ने आंसर दिया है। शारविल, खुशी, जादूगर, जिक्रन, वैष्णवी, नाजुक, लक्ष्मी, चंचल, एस शर्मा और सीमा राव, ये टॉप 10 लोग हैं। 27 लोगों ने ही सवाल का सही उत्तर दिया है। ठीक है भाई, अब आप तुक्का ना मार पाए तो उसका जुगाड़ कर दिया मैंने कि मैंने ऑप्शन ही नहीं दिया। करो जरा इस क्वेश्चन का आंसर, इस सवाल का उत्तर निकालने की कोशिश करो फटाफट। अब की बार आपको पेन कॉपी चलाना पड़ेगा। अब की बार दोस्तों आपको पेन और कॉपी चलाना पड़ेगा। बिना पेन और कॉपी चलाए आप इस सवाल का उत्तर दे नहीं पाएंगे, क्योंकि मैंने ऑप्शन दिया नहीं, तो अब तुक्का मारोगे किसको देख के, है कि नहीं। बनाओ जरा फिगर, और मुझे पूरा भरोसा है बहुत सारे दोस्त फिगर बनाएंगे भी। ठीक है, बहुत सारे दोस्त फिगर बना देंगे। बोलिए भाई, बोला गया एक आदमी 10 किलोमीटर उत्तर दिशा में चलता है, 10 किलोमीटर सर उत्तर दिशा में चला, उसके बाद वो वापस मुड़ जाता है, मन लगा नहीं उसका, या फिर किसी को देख लिया होगा उसने, तीन पत्ती को देख लिया होगा और वापस मुड़ गया। वापस मुड़ा कितना चला, 6 किलोमीटर। ठीक है, अब ये पूरी दूरी 10 थी और यहां से लेके अब यहां तक कितनी हो गई, 6। कहा जा रहा है उसके बाद वो ईस्ट डायरेक्शन में मुड़ता है और कितना चलता है, 3 किलोमीटर। तो आपसे पूछा गया है find the distance and direction from his initial point. Initial ये था और फाइनल ये है। ठीक है, अब आपको पता है कि ये कंप्लीट दूरी 10 की थी, यहां से यहां तक 6 है, तो बची दूरी कितनी बच गई, 4, और ये बन गया एक राइट एंगल ट्रायंगल 3 4, तो ये कितना आएगा, 5 किलोमीटर। तो आंसर आएगा 5 किलोमीटर। अब आपको पूछा गया है कि इसकी डायरेक्शन बताओ, तो आपने कहा सर इस पॉइंट से ये डायरेक्शन नॉर्थ ईस्ट कहलाती है, तो 5 किलोमीटर क्या आएगा, नॉर्थ ईस्ट, उत्तर पूर्व। 5 किलोमीटर क्या आएगा, उत्तर पूर्व आएगा, नॉर्थ ईस्ट आएगा। बताओ कितने लोगों का आंसर आया, कितने लोगों का आंसर आया है 5 किलोमीटर नॉर्थ ईस्ट।
क्लियर है भाई? यश नागर कह रहा है रिकॉर्डेड क्लास है, प्लीज रिकॉर्डेड क्लास मत दिखाओ। <laughs> सही है, अपना नाम बुलवाने के लिए आदमी साम दाम दंड भेद कुछ भी कर देता है। और मतलब अगर ऐसा कुछ होता ना तो पता नहीं क्या क्या और कर देते अपना नाम बुलवाने के लिए। और ऐसा वो फील करवा देते कई बार टीचरों को कि टीचर स्वयं जो है प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति होगी, वो नाम ले ले उस बच्चे का तो वो बच्चा जो है जीवन में आगे बढ़ जाएगा। अरे ब्याह तक नहीं होगा ऐसे ऐसे मास्टर जो आपका नाम ले लें तो, इसीलिए नाम मत बुलवाया करो अपना, है कि नहीं? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, फटाफट बताओ इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है। बोलो भाई इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, बोलिए। एक आदमी कह रहा है साउथ डायरेक्शन में 12 किलोमीटर चलता है, कितना चलता है? 12 किलोमीटर। फिर उसके बाद कह रहा है अपने बाएं मुड़ जाता है, तो थोड़ा सा फिगर इधर बनाते हैं, ये 12 किलोमीटर चला साउथ में और उसके बाद अपने लेफ्ट मुड़ा। अब बताओ साउथ का लेफ्ट कौन सी डायरेक्शन को दिखाएगा? साउथ का लेफ्ट कौन सी डायरेक्शन को दिखाएगा? आप कहोगे सर ईस्ट को। और कितना चला? फिर 12 किलोमीटर चला है। उसके बाद कहा, कहा जा रहा है कि फिर वो अपने बाएं मुड़ता है और 3 किलोमीटर चलता है और यहीं जाके वो रुक जाता है, बोलता है कि धूप बहुत ज्यादा है, अब आगे चला नहीं जा रहा। ठीक है, तो आपसे पूछा गया है कि उसके प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु के बीच की दूरी बताइए। सबसे पहले तो आपको ये दूरी बतानी है और उसके बाद दिशा बतानी है। तो सबसे पहले दूरी और दिशा की बात करें तो दूरी निकाल लेते हैं। दूरी निकालने के लिए मुझे क्या चाहिए? एक राइट एंगल ट्रायंगल चाहिए। बोलो हाँ या ना? राइट एंगल ट्रायंगल चाहिए या नहीं चाहिए? आप कहोगे हाँ सर चाहिए। तो तो अब देखो, अगर मान लो यहाँ बन तो रहा नहीं है, क्या हम बना सकते हैं क्या? आप कहोगे सर इसी लाइन के बराबर अगर एक लाइन यहाँ पे खींच दें तो अगर इसकी वैल्यू 12 है तो इसकी भी कितनी होगी? 12 किलोमीटर होगी। क्लियर है? और आपने कहा सर यहां से लेकर यहां तक 3 किलोमीटर है और ये पूरी दूरी 12 किलोमीटर की थी, यहां से यहां तक कितनी है? 3, तो ये भी 3 होगा और पूरी दूरी 12 है तो अब मैं कहूं आपसे ये वाली दूरी कितनी होगी? तो 12 में से 3 हटा दो, कितना आएगा? 9। तो ये एक ट्रायंगल आपके सामने बन गया है जिसमें आपको ये वाली वैल्यू निकालनी है। ये वैल्यू पता है 9 किलोमीटर और ये वाली वैल्यू कितनी पता है? 12 किलोमीटर। और हमने कहा कि या तो आप इसे ए बी सी मान लो, और अगर नहीं मानोगे तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि ए सी का स्क्वायर 12 9 और 15 एक ट्रिपलेट बनाता है। ए सी का स्क्वायर किसके बराबर होगा? 9 के स्क्वायर प्लस 12 के स्क्वायर के। 9 का स्क्वायर 81, 12 का स्क्वायर 144, दोनों का सम 225। इसका मतलब ए सी की वैल्यू कितनी निकल के आई? 15 किलोमीटर आई। रूट चढ़ाओगे तो कितना आएगा? 15 आएगा।
अब उसके बाद बोला गया है कि इनिशियल से डायरेक्शन भी बता दो। आपने कहा सर कि इनिशियल से मैं जा तो इस डायरेक्शन में रहा हूं, है कि नहीं, और ये डायरेक्शन किसकी कहलाती है, साउथ ईस्ट की कहलाती है। तो आंसर आएगा पंद्रह किलोमीटर साउथ ईस्ट। आंसर क्या आएगा, पंद्रह किलोमीटर साउथ ईस्ट। बताओ कितने लोगों का आंसर आया है ये, कितने लोगों का आंसर आया है पंद्रह किलोमीटर साउथ ईस्ट? बोलो भाई, सारे दोस्तों का आंसर आया क्या पंद्रह किलोमीटर साउथ ईस्ट? फटाफट बता दो, क्या पंद्रह किलोमीटर साउथ ईस्ट आया क्या सारे दोस्तों का आंसर? तो बहुत सारे देखो, बहुत सारे सवाल आपके सामने हैं जो आपको ही, सिर्फ आपको ही कराने हैं, जिससे कि आपका ये टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो जाए। लेकिन आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे दोस्तों, ठीक है। हमने एक टॉपिक स्टार्ट किया है डायरेक्शन एंड डिस्टेंस, और उसका सबसे पहले बेसिक पढ़ लिया। डायरेक्शन से जितने प्रकार के सवाल बनते हैं वो हमने कर लिया, डायरेक्शन से जितने प्रकार के सवाल बनते हैं वो हमने कर लिया। अब अगला पॉइंट हम पढ़ना स्टार्ट कर चुके हैं, डायरेक्शन और प्लस में डिस्टेंस। क्या पढ़ना स्टार्ट कर चुके हैं, डायरेक्शन और प्लस में क्या डिस्टेंस। इसके सवाल करेंगे हम कल की क्लास में, जो शानदार शानदार सवाल मैं आपको कराऊंगा। आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे दोस्तों। एक बार हम नजर डाल लेते हैं लीडर बोर्ड पे, ठीक है भाई। लीडर बोर्ड पे नजर डाला हमने तो देखा कि वैष्णवी, संजना, वारियर, सई, संदीप, मानसी, दीक्षा, अलीसा, खुशी, भारती और चंचल, ये टॉप दस लोग हैं। और कुल कितने लोगों ने, एक सौ तेरह लोगों ने इस सवाल का उत्तर दिया, बल्कि कल की क्लास में तो ज्यादा लोग थे आंसर देने वाले। ठीक है, कोई बात नहीं, मिलेंगे आपसे कल की क्लास में। आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार, जय हिंद।